सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल Examमंथन24x7 को और बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे आपको हमारी सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे।
हेलो स्टूडेंट, मैं विकास आप सभी का एग्जाम मंथन पर स्वागत करता हूं। देखिए, हम यूरोपियन कंपनियों का आगमन पढ़ रहे थे और आज उसके अंतर्गत जो हमारी क्लास है वो है चौथी क्लास, ठीक है ना। फोर्थ क्लास है हमारी modern history के अंतर्गत और आज हम पढ़ने वाले हैं फ्रांसीसी कंपनी के बारे में, ठीक है। किस कंपनी के बारे में? फ्रांसीसी कंपनी के बारे में। इससे पहले हम डच, ब्रिटिश और पुर्तगाली कंपनियों पर बात कर चुके हैं। आज हमारा यूरोपियन कंपनियों से संबंधित लास्ट टॉपिक है, ठीक है। इसके बाद हम आंग्ल मैसूर युद्ध, आंग्ल कर्नाटक युद्ध, इन सभी पर बात करेंगे। वो अलग टॉपिक बनता है यूरोपियन कंपनी के आगमन से अलग, ठीक है। हम अभी ओवरव्यू ले रहे हैं किस प्रकार यूरोपियन कंपनियां जो थी आई और उन्होंने भारत पर शासन किया, ठीक है, और उनसे संबंधित क्या-क्या एग्जामों में पूछा गया है, हम इन चीज़ों पर बात कर रहे हैं। अब जैसे जैसे हम नेक्स्ट बढ़ते जाएंगे उससे संबंधित बात करेंगे, जैसे कि हमारे जो देसी राज्य थे, ठीक है ना, किस प्रकार स्वतंत्रता आंदोलनों की शुरुआत हुई, ठीक, इन सभी पर हम बात करते हुए चलेंगे जैसे जैसे आगे बढ़ते चलेंगे, ठीक है। अभी आने वाले समय में हम आंग्ल कर्नाटक युद्ध और आंग्ल मैसूर युद्ध को पढ़ेंगे, सभी संधियों को पढ़ेंगे एक एक वीडियो में, ठीक है, सभी अधिवेशनों को पढ़ेंगे, ठीक। इसी प्रकार हम पूरी modern history को कंप्लीट करते हुए चलेंगे। तो आपका काम रहेगा केवल और केवल वीडियो का एंड तक सुनते रहना और समझते रहना, ठीक है। बाकी मेरे पर छोड़ दीजिए किस प्रकार सिलेबस कराना है, ठीक है। यदि हम बात करें फ्रांसीसी कंपनियों पर, तो फ्रांसीसी कंपनियों का स्थापन कब हुआ? तो इनकी स्थापना जो थी फ्रांसीसी कंपनी की वो हुई 1664 में। कब? 1664 में फ्रांसीसी कंपनी की स्थापना हुई। यदि बात करें इनकी कंपनी का क्या नाम था, तो इनकी कंपनी का नाम था कंपनी इंडेसे ओरिएंटल, ठीक है ना, कंपनी इंडेसे ओरिएंटल इनकी कंपनी का नाम था। बात करें जब ये कंपनी की स्थापना हुई, यानी कंपनी का गठन हुआ कि आप जाइए भारत में शासन करिए, उस समय पर वहां का राजा कौन था, कहां का, फ्रांस का राजा कौन था, ये पूछा जाएगा, तो वो था लुइस चौदहवां। कौन? लुइस चौदहवां उस समय पर फ्रांस का राजा था, लुइस चौदहवां, ठीक है। यदि बात करें इस कंपनी का गठन में सबसे महत्वपूर्ण योगदान किसने दिया, तो एक मंत्री रहे उनके, कौन कौन? कोलबर्ट। कोलबर्ट नाम के एक मंत्री रहे, उन्होंने सर्वाधिक योगदान दिया इस, इस कंपनी के गठन में, ठीक है ना। यही अपना प्रस्ताव लेकर पहुंचे लुइस चौदहवें के पास और इनके ही प्रयासों से जो कंपनी थी, कंपनी इंडेसे ओरिएंटल, जो कि भारत में शासन करने आई फ्रांसीसी कंपनी 1664 में, किसकी सहायता से? मंत्री कोलबर्ट की सहायता से। यदि बात करें जितनी भी हमारी कंपनियां रही, चाहे डच रही, चाहे ब्रिटिश रही या पुर्तगाली रही, वो सभी कंपनियां थी वो प्राइवेट थी, केवल और केवल राजा से आज्ञा पत्र लेकर वो भारत में शासन करने आती थी, अपना लाभ कमाया और शासन किया, चले गए। लेकिन एकमात्र ऐसी कंपनी जो कि एक कैसी थी, सरकारी थी, वो थी फ्रांसीसी कंपनी। उसका नाम क्या था? कंपनी इंडेसे ओरिएंटल, जो कि एक सरकारी कंपनी थी और फ्रांस की थी, ठीक है, आपको याद रखना है। नेक्स्ट हम बात करें सोलह सौ अड़सठ में, कब? सोलह सौ अड़सठ में एक व्यक्ति रहे फ्रोके केरो, फ्रोके केरो, उनकी सहायता से प्रथम फैक्ट्री गुजरात के सूरत में स्थापित की गई। कहां पर? गुजरात के सूरत में प्रथम फैक्ट्री स्थापित की गई। यदि बात करें दू-, दूसरी फैक्ट्री कब खोली गई, तो अगले ही वर्ष सोलह सौ उनहत्तर में दूसरी फैक्ट्री खोली गई। कहां पर? मसूलीपट्टनम में, आंध्र प्रदेश में खोली गई दूसरी फैक्ट्री मसूलीपट्टनम में, ठीक है ना। यदि बात करें सोलह सौ तिरानवे में, तो सोलह सौ तिरानवे में डचों का फ्रांसीसियों के साथ युद्ध हुआ। उस समय पर फ्रांसीसियों के कब्जे में पांडुचेरी था, लेकिन इस युद्ध में कौन जीते? डच जीते, और उन्होंने फ्रांसीसियों से पांडुचेरी को छीन लिया। उसके बाद एक संधि होती है जिसका नाम था रिजविक की संधि। रिजविक की संधि, तो पूछा जाएगा कि रिजविक की संधि किस सन में हुई, तो सोलह सौ तिरानवे में हुई, जब डचों का किसके साथ युद्ध हुआ? फ्रांसीसियों के साथ युद्ध हुआ। दूसरा क्वेश्चन पूछा जाएगा कि रिजविक की संधि जो है वो किन किन के बीच हुई, तो आपको याद रखना है वो थे डच और फ्रांसीसी। डच और फ्रांसीसी के बीच हुई रिजविक की संधि, ठीक है ना। सन क्या था? सोलह सौ तिरानवे था, ठीक है। रिजविक की संधि में किसको क्या देना पड़ा, तो आपको याद रखना है फ्रांसीसी जो थे वो हार गए थे पांडुचेरी, लेकिन रिजविक की जैसे ही संधि हुई उसके बाद डचों ने दोबारा पांडुचेरी फ्रांसीसियों को वापस दे दिया, ठीक है ना। इस प्रकार क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करें कि भारत में सहायक संधि का जनक किसे कहा जाता है, तो वो था डुप्ले। तो डुप्ले कौन सा गवर्नर था? फ्रांसीसी गवर्नर था। पहली चीज आपको याद रखनी है, भारत में सहायक संधि का जनक कौन था, तो भारत में सहायक संधि का जो जनक था वो था डुप्ले, और डुप्ले कौन था, तो फ्रांसीसी गवर्नर था। कौन था? फ्रांसीसी गवर्नर था। और इसी को देखते हुए जब सोलह सौ तिरानवे में सोलह सौ तिरानवे में जब डचों से फ्रांसीसी हार गए तो इसे दोबारा फ्रांस भेज दिया गया। उससे पहले कौन गवर्नर था, तो इससे पहले डुप्ले गवर्नर था, ठीक। नेक्स्ट हम बात करें वांडीवास का युद्ध। देखिए वांडीवास का युद्ध किस किस के बीच हुआ, तो वांडीवास का युद्ध जो हुआ था वो हुआ था अंग्रेज और फ्रांसीसियों के बीच। अंग्रेज और फ्रांसीसियों के बीच हुआ था वांडीवास का युद्ध, और जीत किसकी हुई? जीत अंग्रेजों की हुई, ठीक है ना। और आपको याद रखना है इसमें अंग्रेजों का जो गवर्नर था वो था सर आयरकूट, ठीक है ना। यदि बात करें फ्रांसीसियों का गवर्नर कौन था, तो वो था लाली, ठीक है ना। तो पूछा जाएगा कि वांडीवास का युद्ध किस किस के बीच हुआ, तो अंग्रेज और फ्रांसीसी के बीच हुआ वांडीवास का युद्ध। जीत इसमें अंग्रेजों की हुई, अंग्रेजों का गवर्नर आयरकूट था और फ्रांसीसियों का गवर्नर लाली था। इसका मतलब आयरकूट जीते थे लाली से, या फिर कह सकते हैं लाली हारे थे आयरकूट से, ठीक है। इस युद्ध के बाद फ्रांसीसियों को यह तय हो गया कि अब हमारा शासन ज्यादा दिन नहीं चलेगा, क्योंकि अब आ चुके हैं अंग्रेज। अंग्रेजों ने हरा दिया, यानी ब्रिटिशों ने हरा दिया किसे? फ्रांसीसियों को, और उन्हें भारत से जाने के लिए मजबूर कर दिया, ठीक है। इसके बाद पूरा का पूरा अधिकार हो जाता है किसका? अंग्रेजों का।
ठीक है ना, पूरा का पूरा अधिकार हो जाता है अंग्रेजों का। यदि बात करें इस युद्ध के बाद फ्रांसीसी बहुत ज्यादा कमजोर पड़ गए और वो केवल और केवल अपने व्यापार मात्र, कहने का मतलब लाभ कमाने के लिए भारत में पड़े हुए थे, शासन मात्र उनका कुछ भी नहीं रहा। ठीक, नेक्स्ट हम बात करें देसी राज्यों पर। यदि हम देसी राज्यों पर बात करें तो हैदराबाद और कर्नाटक, इन दो पर हम बात करते हैं। देखिए देसी राज्यों का मतलब है जहां पर अंग्रेजों का शासन नहीं पहुंच पाया, देसी राज्य रजवाड़े। ठीक है, देसी राज्यों के अंतर्गत जो हमारा सबसे पहला हम पढ़ने वाले हैं वो है हैदराबाद। हैदराबाद की स्थापना जो की थी, संस्थापक जो थे वो थे चिनकिलीज खां। कौन? चिनकिलीज खां। दूसरा नाम आपको याद रखना निजाम उल मुल्क, और तीसरा आपको याद रखना आसफ जहां। आसफ जहां, ये तीन आपको नाम याद रखने हैं। तो आपको देसी रजवाड़ों के अंतर्गत पहला हमने पढ़ रहे हैं हैदराबाद। हैदराबाद के संस्थापक कौन थे? चिनकिलीज खां, निजाम उल मुल्क और आसफ जहां। ठीक है ना, इन तीनों में से ऑप्शन में जो भी हो आपको टिक लगाना है संस्थापक से संबंधित। किससे संबंधित? संस्थापक से संबंधित। ठीक है ना, बात करें निजाम कहाँ के होते थे, तो निजाम हैदराबाद के होते थे। ठीक है ना, पूछा जा सकता है निजाम कहाँ के कहलाते थे, तो निजाम जो होते थे वो हैदराबाद के कहलाते थे। ठीक है, आज भी आप देखते होंगे हैदराबाद अपने आप को कुछ अलग मानता है। ठीक है, आपने देखो गतिविधियां वहां पर चलती रहती हैं हैदराबाद में। ठीक है, आज भी अपने आप को स्वतंत्र मानता है। ठीक, नेक्स्ट हम बात करते हैं कर्नाटक से। देखिए पहले कर्नाटक जो था वो हैदराबाद का ही सूबा था, यानी हैदराबाद का ही हिस्सा था। एक व्यक्ति हुए सादतुल्ला खां, सादतुल्ला खां ने कर्नाटक को हैदराबाद से अलग करके अलग हो गए। कहने का मतलब ये है, मान लीजिए साझे में कोई चीज है, साझे में कोई चीज है, दो चीज, अब एक चीज मेरी है दूसरी मेरे दोस्त की, अब मैं इसे लेकर चला जाऊं, भाई ये तो मेरी है, अब मैं इसे लेकर चला गया। तो इसी तरीके से था, पहले कर्नाटक किसका सूबा था? हैदराबाद का सूबा था। लेकिन एक व्यक्ति हुए जिनका नाम था सादतुल्ला खां। सादतुल्ला खां ने कहा कि ये मेरा हिस्सा है, मैं इसे लेकर अलग हो जाता हूं। तो कर्नाटक को सादतुल्ला खां हैदराबाद से लेकर अलग हो गए। ठीक है ना, फिर कर्नाटक को लेकर, कर्नाटक को लेकर युद्ध लड़े गए किससे? अंग्रेजों से। तो अंग्रेज और किस किस में युद्ध हुए थे? अंग्रेज और फ्रांसीसियों में युद्ध हुए थे कर्नाटक को लेकर, जिन्हें आंग्ल कर्नाटक युद्ध के नाम से जाना जाता है। ठीक है, आंग्ल कर्नाटक युद्ध के नाम से जाना जाता है। ठीक, तो आने वाले लेक्चर्स के अंतर्गत हम आंग्ल कर्नाटक युद्ध और आंग्ल मैसूर युद्धों पर बात करेंगे। ठीक है, और जैसे कि हमारी संधियां रहीं, ठीक है ना, कांग्रेस के अधिवेशन रहे, सभी युद्धों की डेट रही, युद्धों से संबंधित महत्वपूर्ण बिंदु रहे, ठीक है ना, पत्र पत्रिकाएं रहीं, ठीक, इस प्रकार हम हर एक टॉपिक को अलग-अलग पढ़ते हुए चलेंगे। ठीक है, जिससे कि आपका नीट एंड क्लीन चीजें क्लियर होती चली जाएं, आपको कोई भी कंफ्यूजन ना रहे। ठीक है, आप नोट्स भी अच्छे से बना सकें, एग्जाम में आपको बड़ी हेल्प मिलेगी जब आप सभी टॉपिक्स को अलग-अलग पढ़ते चलेंगे। ठीक है, चलिए एक बार हम रिवीजन कर लेते हैं हमने क्या पढ़ा। सबसे पहले हमने देखा फ्रांसीसियों का कब स्थापना हुई, तो सोलह सौ चौंसठ में फ्रांसीसियों की स्थापना हुई। यदि बात करें नाम, तो इनकी कंपनी का नाम था कंपनी इंडिया से ओरिएंटल, जो कि एक सरकारी कंपनी थी। बाकी जितनी भी कंपनियां थी सभी प्राइवेट कंपनियां थी। ठीक है, उस समय पर फ्रांस का राजा कौन था, तो लुइस चौदहवां था। किसकी सहायता से इस कंपनी का गठन हुआ तो मंत्री कोलबर्ट की सहायता से इस कंपनी का गठन हुआ। यदि बात करें सोलह सौ अड़सठ में, तो सोलह सौ अड़सठ में फ्रोके केरो की सहायता से पहली फैक्ट्री गुजरात के सूरत में स्थापित की गई। यदि बात करें अगले वर्ष सोलह सौ उनहत्तर में, ठीक है, सोलह सौ उनहत्तर में दूसरी फैक्ट्री मसूलीपट्टनम आंध्र प्रदेश में स्थापित की गई। यदि बात करें सोलह सौ तिरानवे में, सोलह सौ तिरानवे में डच और फ्रांसीसियों के बीच एक युद्ध होता है जिसमें डच जीतते हैं और फ्रांसीसियों से पांडुचेरी को छीन लेते हैं। उसके बाद सोलह सौ तिरानवे में ही एक संधि होती है, रिजविक की संधि, जिसमें डचों को दोबारा देना पड़ता है फ्रांसीसियों को पांडुचेरी। ठीक है, यदि हम बात करते हैं फ्रांसीसी, फ्रा, इस समय पर गवर्नर कौन था फ्रांसीसियों का, वो था डुप्ले। जब फ्रांसीसी हारे तो डुप्ले को दोबारा फ्रांस भेज दिया गया और डुप्ले वही व्यक्ति हैं जिन्हें भारत में सहायक संधि का जनक कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करें वा-, वांडीवास का युद्ध, तो वांडीवास का युद्ध अंग्रेज और फ्रांसीसियों के बीच हुआ। अंग्रेजों के गवर्नर आयरकूट और फ्रांसीसियों के गवर्नर लाली थे। इसमें जीत अंग्रेजों की हुई और इसके बाद वांडीवास के युद्ध के बाद कौन कमजोर पड़ गए, तो वांडीवास के युद्ध के बाद फ्रांसीसी बहुत ज्यादा कमजोर पड़ गए। यदि देसी राज्यों की बात करें तो आपको सबसे पहले याद रखना हैदराबाद। हैदराबाद की स्थापना तीन व्यक्तियों ने की, वो कौन-कौन थे? चिनकिलीज खां, निजाम उल मुल्क और आसफ जहां। भाई बात करें निजाम, निजाम कहाँ के होता, होते थे, तो हैदराबाद के जो कहलाते वो निजाम कहलाते थे। नेक्स्ट हम बात करें कर्नाटक, तो कर्नाटक जो था पहले हैदराबाद का ही सूबा था, लेकिन एक व्यक्ति हुए सादतुल्लाह खां, वो कर्नाटक को लेकर अलग हो गए और उसे स्वतंत्र राज्य बना दिया। ठीक है, फिर कर्नाटक को लेकर अंग्रेज और फ्रांसीसियों में युद्ध हुए और अंग्रेज और फ्रांसीसियों में युद्ध हुए, इन्हें जाना गया आंग्ल कर्नाटक युद्ध के नाम से। ठीक है, अब आने वाले लेक्चर्स के अंतर्गत हम बात करेंगे आंग्ल कर्नाटक युद्ध पर। ठीक है, तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक आप अपना अच्छे से रिवीजन करना। ठीक है, और आप नोट करते चलना साथ के साथ। ठीक है, पीडीएफ के चक्कर में ना पड़े, पीडीएफ डाल भी दूंगा तो कोई फायदा नहीं है, आप देख लेना एग्जाम टाइम में आप पे डिलीट भी हो सकती है और वो सबसे बड़ा रिस्क है, इसलिए आप नोट बनाते चले। ठीक है, साथ ही साथ नोट बनाते चलें बड़े अच्छे से, ज़्यादा नहीं है, छोटी क्लास है, नोट बना सकते हैं। और आने वाले लेक्चर्स के अंतर्गत मैंने आपको बताया हम छोटे-छोटे टॉपिक्स में डिवाइड करके पढ़ेंगे, कांग्रेस के अधिवेशन, महत्वपूर्ण डेटें, सभी युद्ध, ठीक है, एक वीडियो में युद्ध पढ़ेंगे, इन ऐसे छोटे-छोटे टॉपिक्स को डिवाइड करते हुए चलेंगे ताकि आपको एनसी, जो हमारी मॉडर्न इंडिया ज़्यादा हार्ड ना पड़े। ठीक है, तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक आप करना अपना अच्छे से रिवीजन। Thank you.